यस सरकार नमस्कार, माहौल जबरदस्त शानदार। Sir this video is relevant for CA intermediate exams जो आपके मई 24 में हो रहे हैं अभी। उसमें सर टैक्सेशन का जो पेपर है वो होने वाला है आपका सर नाइन्थ मई को बेटा, पर आपका उससे पहले वाला पेपर होने वाला है कब? फिफ्थ ऑफ मई को। तो फिफ्थ मई इवनिंग को एक आफ्टर द एग्जाम आप फ्री होने वाले हो और उसके बाद आपको लगेगा क्या 9 तारीख को पेपर है। क्लियर? तो सर ये आपको ये जो 3-4 दिन मिल रहा है उसको कैसे मैनेज करना है, जिसमें DT as well as GST पूरा आपको कवर करना है। तो gst को किस तरह से आपको अप्रोच करना चाहिए वो मैंने एक थोड़ा डिटेल्ड प्लान बनाया बेटा आपके लिए। Sir last day revision plan applicable for CA intermediate May 24 exams. बच्चों ध्यान से देखना, सबसे पहली बात तो ये यहां मैंने किस तरह से प्लान बनाया बेटा। सबसे पहली बात, आप फिफ्थ मई को सर जब एग्जाम देके आएंगे, सर ध्यान देना बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट पता है क्या है? आपका माइंडसेट। सर पिछले पेपर में क्या हुआ उसको ध्यान नहीं लगाने का। सर सच में कह रहा मैं आपको, सच में कह रहा, नाइन्थ मई को जब आपके एग्जाम होगा सर, उससे एक रात पहले मतलब 8 मई को आपको ये एहसास होगा कि ये 3 दिन कहां निकल गए पता ही नहीं पड़ा, अगर आपने ढंग से प्लान करके आगे नहीं बढ़े तो बेटा। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट क्या है सर, ये मत सोचना 3 दिन की छुट्टी है सर आराम से पढ़ लेंगे। सर नहीं, ये दिन वापस नहीं आएंगे। ये एग्जाम के लिए जो अपेयर, अपेयर कर रहे हो उसके लिए आपने पूरे एक साल पूरी मेहनत करी है, पूरा दम लगाया, सब कुछ छोड़ा है, इसलिए अभी लूज नहीं करने का अपने आप को सर, पूरा दम लगाने का। पर हाँ, एट द सेम टाइम मैं समझता हूं कि जो आपने फिफ्थ मई को पेपर दिया होगा, हो सकता है उस रात को आप बहुत कम सोए होंगे और ऑब्वियसली 3 दिन का वक्त है तो थोड़ा रिलैक्सेशन होना चाहिए, इसलिए सर थोड़ा होना चाहिए सर। इसलिए फिफ्थ मई को अब मैंने क्या बताया बेटा, एक प्लान बनाया बेटा आपके लिए, जिसमें GST and DT, direct tax, income tax और gst आपको किस तरह से कवर करना है, उसमें से gst का प्लान क्या होना चाहिए वो छोटा सा एक मैंने आपके लिए प्लान बनाया। अगर आपने ये फॉलो किया तो आपको बड़ा कंफर्ट होगा एग्जाम देने देते वक्त। सर सबसे पहली बात सर, 5 मई को जब आप एग्जाम देके आएंगे आपका सर, आपको उस दिन मेरे हिसाब से 4 घंटे पढ़ना ही चाहिए। आप आइए सर, घर पे लगभग 6 बजे तक पहुंच जाएंगे बेटा। अब उसके बाद 1-2 घंटे सोना है, सो जाइए, कोई तकलीफ नहीं बेटा, क्लियर। उसको उठ के पढ़ना है, ऐसा नहीं कि उस शाम को आप ऐसे ही दोस्तों से बात कर रहे हो और आप, अ, टाइम पास कर रहे हो, पिछले पेपर में क्या हुआ एनालाइज कर रहे हो। अरे सर आपके एग्जाम खत्म होने के बाद जो एनालाइज करना कर लेना बेटा, पर ये टाइम वेस्ट मत करना बच्चों। तो सर एक डिटेल्ड प्लान मैंने आपको बना, आपके लिए बनाया बच्चा। सर मेरे हिसाब से 5 मई को आपको 4 आवर्स पढ़ना चाहिए बच्चा, ठीक है। फिर लगभग सर 12-1 बजे के बीच में जब आप ये पढ़ लेंगे उसके बाद आपको सोना चाहिए। अब आपके शेड्यूल के हिसाब से जैसा आपको, आपको कंफर्ट करता है, आपका बॉडी जैसा कंफर्टेबल होता है वैसा। कुल मिला के कुछ लोगों को एग्जाम देने के बाद सोना होता है, सोइए, पर चार घंटे पढ़ के फिर नेक्स्ट आप नींद लीजिए। कुछ लोग होते हैं कि नहीं सर हमने एग्जाम दिया है, कंफर्टेबली दिया है, थोड़ा बहुत रिलैक्स होकर हम पढ़ाई कर लेंगे। यस, आप उसके बाद पढ़ाई करिए, एटलीस्ट चार घंटे तो आपकी पढ़ाई होनी ही चाहिए, एटलीस्ट बोल रहा बेटा मैं, ठीक है। फिर छह मई को ट्वेल्व आवर्स, सेवन्थ मई को थर्टीन आवर्स, एट्थ मई को फोर्टीन आवर्स एंड नाइन्थ मई को मॉर्निंग में जब आप उठेंगे और एग्जाम के लिए जाएंगे तो मिनिमम चार घंटे आपकी पढ़ाई होती है। ये नॉर्मल टाइम होता है जो बच्चे पढ़ाई करते हैं, मतलब मिनिमम फोर्टी सेवन आवर्स आपके पास इफेक्टिव पढ़ाई के है। क्लियर? अब सर ये फोर्टी सेवन आवर्स में आपके लिए मैंने सर लगभग ट्वेंटी आवर्स और ट्वेंटी मिनट्स, मतलब बीस इक्कीस घंटे के आसपास आपको gst को देना है बेटा, ठीक है। अच्छा, ये जो प्लान बता रहा हूं बेटा, ये थोड़ा बहुत प्लस माइनस होता, हो सकता है depending on your preparation of income tax and gst. बहुत सारे बच्चों को gst बहुत अच्छा लगता है, बहुत सारे बच्चों को इनकम टैक्स बहुत ईजी लगता है बेटा। सो जैसा आपकी तैयारी उसके अकॉर्डिंग आप प्लस माइनस थोड़ा बहुत कर सकते हो, पर थोड़ा बहुत ही प्लस माइनस हो पाएगा बेटा। टेंटेटिव प्लान इस तरह का आप रखिएगा सो that आपको एग्जाम में दिक्कत नहीं आएगी। सर ध्यान दीजिएगा बच्चा, ये वाला सर मैंने आपके लिए ये जो प्लान बनाया बेटा, इसका पीडीएफ, सबसे पहली बात इसका पीडीएफ भी मैंने अपनी website Y M concept dot com के फ्री रिसोर्सेज में आप जाएंगे, वहां पर CA INTER आप सेलेक्ट करेंगे, उसमें इंपॉर्टेंट फॉर मई 24 जो मई 24 के लिए जो दे रखा है वो टैब को क्लिक करेंगे तो आपको ये प्लान आपको वहां मिल जाएगा इस नाम से, लास्ट डे रिवीजन प्लान के नाम से बच्चा। ओके सर, सबसे पहले आपको सर चैप्टर नंबर टू उठाना चाहिए। अब हमने सीक्वेंस भी दे रखा है बेटा आपको चैप्टर्स का, ठीक है, किस सीक्वेंस में आपको रिवीजन करना चाहिए सो that आपके लिए सर कंफर्टेबल रहेगा रिवीजन करना। ओके, अच्छा, बहुत सारे बच्चों के लिए ये क्वेरी रहती है कि सर पहले gst पढ़े कि डीटी पढ़े बेटा। सर जैसा आपको कंफर्टेबल हो वैसा पढ़िए बेटा, कोई तकलीफ नहीं बेटा, पर टाइम टेबल के साथ पढ़िए। पता पड़ा gst पढ़ने गए और आराम आराम से पढ़ रहे हो, पता पड़ा डीटी रह गया बेटा आपका, पता पड़ा डीटी पहले किया, आराम आराम से पढ़ रहे हो तीन दिन के चक्कर में और आपका gst रह गया बच्चा, ठीक है सर। नहीं, शुरुआत से ही स्पीड रखनी बेटा आपको, टाइम टेबल के साथ रखिए बेटा, सो that जितना टाइम है उतना टाइम आप कंप्लीटली इफेक्टिव रिवीजन कर पाए। चैप्टर नंबर टू सर ध्यान दीजिए, मैंने यहाँ क्या दिया है, रिवीजन लेक्चर जो अवेलेबल है यूट्यूब पे बेटा, मैंने नवंबर 23 और मई 24 के लिए रिवीजन लेक्चर यूट्यूब पे अपलोड किए थे बेटा। नवंबर 23 के लिए जो अप्लीकेबल किए वही मई 24 के लिए बच्चा, कोई खास चेंज नहीं आपको पता है बेटा। सर वो रिवीजन लेक्चर का मैंने ड्यूरेशन यहाँ लिखा है बेटा, ठीक है, आप उन रिवीजन लेक्चर को यूज कर सकते हो, कोई तकलीफ नहीं, मजा आएगा बेटा आपको। क्लियर? वो रिवीजन लेक्चर में जो कंटेंट मैंने बोला है उसको अगर आंख बंद करके भी, करके भी आपने अगर ध्यान से सुना है, हर एक पॉइंट रिवाइज होगा, मजा आएगा बेटा आपको, ठीक है। और हाँ, अगर आपको रिवीजन लेक्चर आपने ऑलरेडी देख रखा है, नहीं भी देखना है सर कोई फर्क नहीं पड़ता है, सर मैंने आपको रेस्पेक्टिव चैप्टर के लिए अलग से टाइम दे रखा है बेटा। पर हाँ, रिवीजन लेक्चर देखोगे हो सकता है आपको थोड़ा स्पीड बन जाए। अगर आपने ऑलरेडी रिवीजन लेक्चर देखे हुए हैं तो ये रिवीजन लेक्चर आप देखना आपके लिए बहुत यूजफुल रहेंगे बेटा। ओके, अब सर एक एग्जांपल की बताता हूं मैं आपको बेटा, chapter number 2 levy of gst वाला जो चैप्टर है अपना, सप्लाई का कॉन्सेप्ट और लेवी ऑफ gst, मेरे को ऐसा लगता है कि sir 2 hours is sufficient for your revision बेटा। तो टाइम रिक्वायर्ड फॉर रिवीजन कितना है, 2 आवर्स। अगर आप रिवीजन वीडियो देखते हो 54 आवर्स का है, ये रिवीजन वीडियो मिला के 2 आवर्स में आपको पूरा कंप्लीट करना है बच्चा। अगर रिवीजन वीडियो देखा है आपने क्लियर, तो 54 मिनट्स के अंदर अंदर, 54 मिनट्स मतलब 2 आवर्स के अंदर अंदर 54 मिनट भी इंक्लूडेड बेटा, क्लियर। कुल मिला के 2 घंटे में पूरा चैप्टर हो जाना चाहिए बेटा आपका। ये बात कर रहा हूं मैं, ये this is the time including questions जो आपने सेलेक्ट कर रखे क्वेश्चनर के बेटा। मैंने आपको लेक्चर पढ़ाते वक्त बताया था बेटा कि हर चैप्टर में से कुछ क्वेश्चन आपको सेलेक्ट करने चाहिए जो आपको अच्छे लगते हैं, जो आप, आपको ट्रिकी लगते हैं बेटा सर, और वो क्वेश्चन भी आपको मिला के ये 2 आवर्स में पूरा होना चाहिए बेटा। टाइम कम है बेटा, ध्यान रखना। फिर टाइम ऑफ सप्लाई में 30 मिनट्स, वैल्यू ऑफ सप्लाई में 40 मिनट्स, देन आपको पहले कंपोजिशन लेवी लेना है बच्चा। कंपोजिशन लेवी के अंदर 40 मिनट्स का आपको वक्त लगेगा रिवाइज करने में। ये टाइम बना के रखना, ये टाइम टेबल प्रिंट कर लेना बेटा आपके पास, ठीक है। नहीं तो आप नोट डाउन करना एक पेपर पेन पे, इतना ही टाइम लगना चाहिए, इससे बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है तो कहीं ना कहीं गड़बड़ हो रहा है बच्चा। टाइम नहीं मिलेगा बाद में आपको रिवाइज करने का बच्चा, पूरा कंटेंट रिवाइज नहीं हो पाएगा, भले 2 दिन की छुट्टी एक्स्ट्रा है आपके पास, ओके। एंड ये सीक्वेंस फॉलो करना, इससे आपका, आपका रिदम बन जाएगा पढ़ने का बेटा। फिर मैंने एक बहुत ही सुंदर आपके लिए मई 24 एग्जाम के लिए जितने भी अमेंडमेंट्स हुए हैं उसका अमेंडमेंट का रिवीजन वीडियो मैंने अपलोड किया अभी, कल ही अपलोड किया बेटा। अमेंडमेंट का रिवीजन वीडियो 1 घंटे के अंदर सारे अमेंडमेंट, और सर अमेंडमेंट का सर जितने भी अमेंडमेंट है उसका शॉर्ट नोट्स भी मैंने अपलोड कर दिया, 10 पेज के अंदर सारे अमेंडमेंट कवर है बेटा। और ध्यान देना उस वीडियो को आप 2 बार देख लेना भले चाहे तो बेटा, पर उसमें से 10 से 15 मार्क पक्के आएंगे एग्जाम के अंदर बेटा, 100% बेटा। तो सर वो वीडियो मेरा है 1 घंटे 5 मिनट का बेटा। सर मुझे ऐसा लगता है कि आपका 1.5 घंटे के अंदर, अगर मान लो वन, वन आवर थर्टी मिनट मैंने क्यों दिया बच्चा आपको, क्योंकि 1 घंटे 5 मिनट का वीडियो है बेटा, पर अगर मान लो कोई टॉपिक जो मैंने वहां पढ़ाया है पर आपको लगता है नहीं मेरे को थोड़ा और देखना है इसके अंदर समझने के लिए, तो उसको वीडियो को पॉज करके थोड़ा और देख लेना, पर सर 1.5 आवर में आपका पूरा हो जाना चाहिए बच्चा। पर हाँ इसमें अगर थोड़ा टाइम प्लस माइनस भी होता है मुझे कोई दिक्कत नहीं, पर सर आपका ये वीडियो बहुत इफेक्टिव होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे 10 से 15 मार्क मिनिमम आपके आने चाहिए एग्जाम के अंदर। जैसे ही ये क्वेश्चन आप देखोगे अमेंडमेंट वाले, सर 100% मेरे को दुआएं मिलने वाली बेटा। क्लियर समझे मेरी बात, मजा आ जाएगा आपको दे-, जीवन के अंदर। एंड सर ये रिवीजन प्लान जो मैंने बनाया बेटा, सर ये ध्यान रखना, ये केवल उन बच्चों के लिए नहीं जिन्होंने मेरे से पढ़ाई करी है, जिन्होंने मेरे से पढ़ाई नहीं करी, किसी से भी पढ़ाई किया कोई फर्क नहीं पड़ता है, you can watch out these videos, कोई दिक्कत नहीं बेटा, आप इन, इस प्लान को फॉलो कर सकते हो आपके इफेक्टिव रिवीजन के लिए बच्चों। सर फिर आप उठाना क्या, इनपुट टैक्स क्रेडिट बेटा। इनपुट टैक्स क्रेडिट के अंदर आपको मुझे ऐसा लगता है आईटीसी के अंदर आपको 2 hours 30 minutes maximum including questions questionnaire के बेटा इसमें आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए। एंड सर आरसीएम, फिर आपको करना है क्या, payment of tax and interest. So this is the sequence. वो मुझे ऐसा लगता है कि this will be the best sequence to revise the entire content. And sir ये मैंने रेस्पेक्टिव चैप्टर और रेस्पेक्टिव टाइम आपको दे रखा है, एक एक मिनट का मैंने कैलकुलेशन किया बच्चा आपके लिए, बहुत दिमाग लगा के बेटा, ठीक है। और इस तरह से लगभग 20 मिनट्स 20 आवर्स ट्वेंटी मिनट्स में आपका पूरा gst sir including RTP MTPs sir आपका कवर हो जाएगा। ध्यान देना बच्चा, लास्ट एटलीस्ट दो अटेम्प्ट की आपको आरटीपी देख के जाना चाहिए बच्चा। एमटीपी फिर भी ठीक है बेटा, एटलीस्ट दो अटेम्प्ट की आरटीपीज आपको देख के जाना चाहिए। आई होप आपने देखा जरूर होगा बेटा, क्लियर, उसको रिवाइज जरूर करना बेटा। अच्छा, चैप्टर नंबर वन जो है इंट्रोडक्शन ऑफ gst, छोड़ना नहीं बेटा। इसमें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से आर्टिकल के थ्रू gst आया, gst काउंसिल का आर्टिकल कौन सा है, ये जरूर पढ़ के जाना, क्योंकि इसका एक मार्क का कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है बच्चों, ठीक है। इसलिए इसलिए भी मैंने थर्टी मिनट्स का टाइम दिया आपको बेटा, ओके। सो इस तरह से आप प्लान को पूरा फॉलो करिएगा, इसी सीक्वेंस में आप चैप्टर रिवाइज करिएगा, आपका जल्दी रिवीजन होगा, अच्छा रिवीजन होगा एंड प्लान रिवीजन होगा, क्लियर। एंड सर ध्यान देना बच्चा, सर आप, आप चाहे तो सर पहले डीटी पढ़े, पहले gst पढ़े, या दोनों साथ में पढ़े बेटा। कुछ टाइम डीटी पढ़ा, कुछ टाइम gst पढ़ा, बट ये टाइम टेबल आपका फॉलो होना चाहिए, नहीं तो दिक्कत आएगी, क्लियर। एंड सर मैंने अमेंडमेंट्स का रिवीजन लेक्चर यूट्यूब पे अपलोड कर दिया, वो जरूर आप देखिए बेटा, clear. And at the end मैं आपको आपसे यही कहूंगा, आपने इतने महीने मेहनत करी है बच्चा, क्लियर। सर लगा दो अपना पूरा दम, stay confident, all the best, put your hundred percent. Sir we all are praying for your success. And sir ध्यान देना बच्चों, we all are the coach, माहौल तो आपसे ही बनेगा बेटा, you are the ultimate player, clear. All the best guys, माहौल बनाइए एंड ये रिवीजन प्लान को जरूर फॉलो करिए, this will be definitely helpful for you. Amendment का जो रिवीजन वीडियो है मैंने अपलोड किया है, वो जरूर देखना, मिस मत करना, अपने दोस्तों को भी भेज देना बेटा, क्योंकि उससे दस पंद्रह मार्क मिनिमम आने वाले हैं बेटा, clear. All the best guys, माहौल जबरदस्त शानदार। और ये पीडीएफ आपको अपनी वेबसाइट पे मिल जाएगा बेटा, माहौल जबरदस्त शानदार। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इनमें इनका लिंक डाल दूंगा बेटा, ओके। माहौल, bye bye, all the best.